Hello friends, welcome back to my new video. तो फ्रेंड्स, आज हम लोग सीखेंगे एक 2.1 home theatre kit की wiring करना, पूरा wiring स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले जो कनेक्शन है यहाँ पे देख लेते हैं, बारह ज़ीरो बारह का कनेक्शन। यहाँ पे आप वोल्टेज कनेक्शन दोगे, जो आपके पास वो ट्रांसफार्मर है उससे आप यहाँ पे कनेक्शन दोगे। बारह ज़ीरो बारह का कनेक्शन होगा, दो या तीन एम्पियर के ट्रांसफार्मर में आप यहाँ पे कनेक्शन दे सकते हो। तो फ्रेंड्स पहले देख लेते हैं कि काफ़ी सारे 2.1 बोर्ड में नहीं लिखा होता है कहाँ पे कनेक्शन देना है, कहाँ पे ग्राउंड है। तो फ्रेंड्स हमेशा आप ये देख लेना, जो पिन बीच वाला है, जो ग्राउंड से अटैच है बीच वाला, ये हमेशा ग्राउंड होगा, और ये दोनों प्लस वोल्टेज बारह बारह, ये हमेशा ग्राउंड होगा। ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आप देखते हैं यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे ऊपर का कनेक्शन लिखा हुआ है, ऊपर लिखा हुआ है, यहाँ पे ऊपर का कनेक्शन होगा। आप चार इंच या पाँच इंच का ऊपर का कनेक्शन कर सकते हो, बीस से तीस वाट। इससे ज़्यादा ना करो तो अच्छा है, वरना आपका जो हीट सिंक है बहुत हीट होगा और आईसी उड़ने का भी चांस है। तो फ्रेंड्स पीछे देखते हैं कनेक्शन। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कनेक्शन करने से पहले आप ये देख लेना, यहाँ पे देखिए ये जो ग्राउंड वाला है जो सबसे अटैच है, यहाँ पे आप स्पीकर की जो ऊपर है उसका ग्राउंड दे देना और यहाँ पे प्लस दे देना, स्पीकर का प्लस, ऊपर का प्लस दे देना यहाँ पे। ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए आप देखते हैं वॉल्यूम का कनेक्शन। यहाँ पे बेस का जो वॉल्यूम पोटेंशियोमीटर होता है उसका कनेक्शन आप यहाँ पे देना। तो इसका कनेक्शन करने के लिए आपको पोटेंशियोमीटर चाहिए तीन पिन या छः पिन जो आपके पास है, जो अवेलेबल है। तो मेरे पास तो अभी छः पिन का पोटेंशियोमीटर है, तो इससे हम आपको सिखाएंगे कैसे कनेक्शन करते हैं। तो फ्रेंड्स पोटेंशियोमीटर हमेशा ऐसे ऐसे पकड़ना, ऐसे नहीं। जब ऐसे पकड़ोगे तो फर्स्ट वाला पिन जो है ना वो हमेशा इनपुट होगा, और सेकंड वाला पिन आउटपुट होगा, और थर्ड वाला ये हमेशा ग्राउंड होगा। ठीक है, ऐसे ये नॉब खुद की तरफ रहना, खुद की तरफ रखना ये वाला। तो फ्रेंड्स देखिए ये जो पहला पिन है पहले नंबर पे होगा, दूसरा पिन दूसरे नंबर पे होगा, ये जो थर्ड वाला पिन है इसको आप हमेशा दोनों एक साथ जोड़ देना। ठीक है फ्रेंड्स। और अगर आपके पास छः पिनों वाला पोटेंशियोमीटर है, वॉल्यूम कंट्रोल है, तो आप एक साइड ही कनेक्शन करना, इधर और इधर, कोई भी एक साइड, फर्स्ट या सेकंड एक साइड, और हमेशा ग्राउंड को जोड़ देना, ग्राउंड को एक साथ जोड़ देना। तो मेरी मानो तो three pin connection, three pin का वॉल्यूम कंट्रोल लगाओगे तो कनेक्शन करने में आसानी होगी। तो फ्रेंड्स चलिए आप देखते हैं दूसरी तरफ। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एसपी लिखा है, मतलब ये स्पीकर का कनेक्शन है। स्पीकर मतलब जो सैटेलाइट छोटा वाला स्पीकर होता है ना, उसका कनेक्शन है यहाँ पे, सैटेलाइट स्पीकर का कनेक्शन है। तो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स एक पिन, दो पिन और तीन पिन, ठीक है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स यहाँ पे कनेक्शन कैसे करते हैं देखिए, ये एक पॉजिटिव है, ये भी एक पॉजिटिव है, मतलब लेफ्ट साइड का पॉजिटिव, राइट साइड का पॉजिटिव, और मच जो बीच वाला है ये ग्राउंड है। यहाँ पे जी, यहाँ पे एल, यहाँ पे आर, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक छोटा सा स्पीकर ड्रॉ कर लेता हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स स्पीकर ड्रॉ हो गया। <clears throat> स्पीकर का जो यहाँ पे प्लस, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे प्लस, यहाँ पे माइनस, जो दो टर्मिनल रहते हैं प्लस और माइनस। तो फ्रेंड्स आपको करना क्या है, जो लेफ्ट साइड का स्पीकर है उसका प्लस इस प्लस से अटैच कर देना, और राइट साइड का जो स्पीकर है इसका प्लस लेके राइट साइड के प्लस में अटैच कर देना। और जो बीच का जो ग्राउंड है, आप चाहो तो दोनों ऐसे भी ग्राउंड कर सकते हो, और चाहो तो इसको लेके इस ग्राउंड पे और इसको भी लेके आप इस ग्राउंड पे अटैच कर सकते हो। मतलब दोनों का जो माइनस है वो यहाँ से आएगा। आप यहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हो, यहाँ से भी लेके अलग से यहाँ से दोनों तार लेके यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। तो फ्रेंड्स काफ़ी लोग इस सॉकेट का यूज़ करते हैं, आरसीए सॉकेट का। तो फ्रेंड्स इसका अगर कनेक्शन करोगे तो कैसे करोगे देख लो। ये जो लास्ट वाला पिन है ना, लास्ट में जो रहता है ये हमेशा ग्राउंड रहता है, मतलब माइनस रहता है। और ये जो पहला पिन है इस पिन का, और सेकंड वाला पिन है इस पिन का, सेम कनेक्शन सबका है, ठीक है फ्रेंड्स। ये छः पिनों में मिलता है और चार पिन में मिलता है, मतलब चार सॉकेट और छः सॉकेट में दो मिलता है। तो फ्रेंड्स आपको करना क्या है, लास्ट वाला जो ग्राउंड है, इसका जो लास्ट वाला पिन है, इस पिन को आपको इस ग्राउंड से अटैच कर देना है तार लेके, और लेफ्ट वाला लेफ्ट में अटैच करना है और राइट वाला राइट में अटैच करना है। अगर ऐसे करोगे तो आपका एक सॉकेट मतलब लेफ्ट और राइट कम करेगा, एक ही पिन कम करेगा, लेफ्ट और राइट स्पीकर, लेफ्ट स्पीकर और राइट स्पीकर। अगर आप चाहो ये दोनों लेफ्ट में और ये दोनों राइट में अगर कनेक्शन करना चाहते हो तो कुछ नहीं करना, ग्राउंड को इस दोनों को जॉइन कर देना, सोल्डर कर देना एक साथ। ग्राउंड को यहाँ पे अटैच कर देना, लेफ्ट को ये वाला पिन, दोनों पिन एक साथ जोड़ के लेफ्ट को इधर और राइट को ये दो, दो वाला, दोनों वाला पिन जोड़ के राइट को इधर, मतलब ये पूरा सेक्शन राइट का हो जाएगा, ये वाला लेफ्ट का हो जाएगा। और लास्ट जो है ना, यहाँ पे लास्ट वाला जो पिन है ये हमेशा एक साथ जुड़ा होना चाहिए क्योंकि ये माइनस पिन है। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको समझने में कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो कमेंट में आप लोग ज़रूर बोलना, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। ओके फ्रेंड्स, अभी आते हैं लास्ट वाले पार्ट में, जो कि वो थोड़ा सा मुश्किल है, काफ़ी लोगों को दिक्कत होता है ये वाला पिन समझने में, जहाँ पे आपको इनपुट देना है। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग नहीं जानना चाहते हो तो कैसे इनपुट होता है, कौन से वाले पिन से, कौन से वाले कैपेसिटर से, तो सीधे सीधे आप लोग ये जो ऐसा पिन रहता है, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पे पाँच पिन रहता है, पाँच पिन रहता है। तो ये दो वाला पिन और ये पाँच वाला पिन इनपुट है। यहाँ पे आप एल इनपुट दे दिए और यहाँ पे आप राइट इनपुट दीजिए, ये इनपुट है, ये भी इनपुट है। देखिए फ्रेंड्स, दो वाला और पांच वाला, यहाँ पे दो नंबर का पिन और पाँच नंबर का पिन। और फ्रेंड्स आपको अगर टेक्निकली समझना है तो देखिए ये जो दो नॉन पोलर कैपेसिटर रहता है, इसका सेकंड वाला लेग पे इनपुट रहेगा। अगर आप लोग इसको घुमा के देखेंगे तो देखिए फ्रेंड्स ये रहा कैपेसिटर, समझ गए फ्रेंड्स, ये रहा एक कैपेसिटर जो दो नंबर पिन पे है और यहाँ पे एक कैपेसिटर है जो पाँच नंबर पिन पे है। तो दो और पाँच नंबर पिन पे अगर इनपुट दोगे तो आपका काम हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक ड्रॉ कर लेते हैं। देखिए दो नंबर पिन पे लेफ्ट साइड का, मानिए लेफ्ट साइड का इनपुट दो नंबर पिन पे दे रहे हो और पाँच नंबर पिन पे राइट साइड का इनपुट दे रहे हो फ्रेंड्स, ठीक है। अभी आते हैं ब्लूटूथ मॉड्यूल की तरफ। देखिए फ्रेंड्स मॉड्यूल में क्या होता है, यहाँ पे तीनों पिन रहते हैं, लेफ्ट, ग्राउंड और राइट, ठीक है। ये एंटेना का तार लेफ्ट, ग्राउंड और राइट, तो तीन तार यहाँ पे हम ले लेते हैं, तीनों तार। तो यहाँ पे लेफ्ट तीनों तार, एक ग्राउंड और ये राइट। ये हम यहाँ यूएसबी से, यूएसबी से आउटपुट आ रहा है, आउटपुट, ये यूएसबी का आउटपुट है, यहाँ से आउटपुट लेके यहाँ पे इनपुट करना है, ठीक है फ्रेंड्स। और इसके बीच में हम लगाएंगे एक वॉल्यूम कंट्रोल, जिससे आप साउंड को कम ज़्यादा कर सकते हो। तो यहाँ पे भी कनेक्शन सेम होगा। यहाँ पे आप छः पिन की ज़रूरत है आप लोगों को, छः पिन की। तो आप इसका कनेक्शन समझते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये छः पिन का पोटेंशियोमीटर का वॉल्यूम कंट्रोल का कनेक्शन है। देखिए छः पिन, पीछे का दो, पीछे का तीन पिन, सामने का तीन पिन, ठीक है फ्रेंड्स। और ये वाला हमेशा आपकी तरफ रहना रहना चाहिए, ये वाला। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका पहला वाला इनपुट है, इनपुट, यहाँ पे भी इनपुट, ये लेफ्ट साइड का है और ये राइट साइड का है, ठीक है फ्रेंड्स। ये देखिए, ये जो पीछे का है ये लेफ्ट और ये राइट। आप कुछ भी कर सकते हो, सामने वाला राइट ले सकते हो या सामने वाला लेफ्ट पीछे का, मतलब एक सेक्शन का पूरा लेफ्ट हो जाएगा, एक का पूरा राइट हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, ये बीच वाला आउटपुट है, ये आउट है, ये आउटपुट है, और ये वाला हमेशा ग्राउंड रहेगा। ये पिन को आप अटैच कर देना, सोल्डर कर देना। लास्ट वाला पिन है जो, ये जो लास्ट का पिन है, इसको आप हमेशा सोल्डर कर देना। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें से यूएसबी यूएसबी से जो आउटपुट आएगा, इसका लेफ्ट आउटपुट लेके आपको यहाँ पे देना है इनपुट पे, ठीक है, वॉल्यूम कंट्रोल के इनपुट पे। और जो राइट का यहाँ से आउटपुट आया है, इसको लेके आप राइट के इनपुट पे दोगे। ये लेफ्ट ऊपर वाला, ये राइट वाला इनपुट पे। और आउटपुट अब यहाँ से बीच वाला पिन से लेफ्ट का आउटपुट लेके लेफ्ट में जाएगा और राइट का आउटपुट राइट में जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ से कुछ भी ग्राउंड कुछ भी ग्राउंड ले सकते हो, यहाँ से ग्राउंड ले लेना, इस पिन से, इस पिन से ग्राउंड ले लेना, यहाँ से ग्राउंड एम्पलीफायर से यहाँ से एक ग्राउंड आएगा जो यहाँ पे अटैच होगा, ये ग्राउंड वाले पिन से। और इसका जो ग्राउंड है इसको भी आप यहाँ पे अटैच कर देना। तो फ्रेंड देखिए, अगर बहुत आसानी से मैं समझ दे रहा हूँ, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना। देखिए फ्रेंड्स, ऐसे होगा, पहला वाला इनपुट, बीच वाला आउटपुट और लास्ट वाला ग्राउंड, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ से ऐसे कनेक्शन होगा यूएसबी से। और अगर ऑक्स कनेक्शन करें तो सेम ही होगा।
मानी एक एक ऑक्स का पिन ड्रॉ कर लेता हूँ। यहाँ पे तीन कनेक्शन रहता है, यहाँ पे भी सेम तीनों तार आता है, ये लेफ्ट, ये राइट, ये ग्राउंड। तो सेम राइट का राइट में कनेक्शन कर देना, लेफ्ट का कनेक्शन होगा लेफ्ट में इनपुट में वॉल्यूम कंट्रोल की, और ग्राउंड हमेशा ग्राउंड जाएगा। ये आउटपुट है, यहाँ से हम आउटपुट लेंगे, यहाँ से हम आउटपुट लेंगे, यहाँ पे इनपुट करेंगे पहले वाले पिन पे, और बीच वाले पिन से फिर से आउटपुट लेके यहाँ पे मेन एम्पलीफायर में जो है यहाँ पे आप इनपुट करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो सारे कनेक्शन मैंने समझ दिया है। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम हो फ्रेंड्स तो आप कमेंट करना। और एक और कनेक्शन मैं दिखा देता हूँ फ्रेंड, यहाँ पे seven eight zero five I C लगा सकते हो, जिसमें से आप फाइव वोल्ट यहाँ से आउटपुट कर सकते हो। तो यहाँ पे आप सेवन एट ज़ीरो फाइव ऐसे लगाना, पीछे साइड ऐसा होगा, ठीक है फ्रेंड्स, पीछे हीट सिंक पीछे होगा। और यहाँ पे कैपा यहाँ पे कैपेसिटर लगा देना, ten U F twenty five volt का कैपेसिटर या थर्टी फाइव वोल्ट का कैपेसिटर लगा देना। ठीक है फ्रेंड्स, आप सोलह वोल्ट का भी लगा सकते हो, सिक्सटीन वोल्ट का भी, और यहाँ से पाँच वोल्ट आप मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे प्लस और यहाँ पे माइनस। ठीक है फ्रेंड्स, तो कनेक्शन पूरा कंप्लीट हो गया है। और अगर कोई प्रॉब्लम है तो फ्रेंड्स आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बोल सकते हो, मैं आपको हेल्प कर दूंगा। तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक कर देना, शेयर कर देना फ्रेंड्स दोस्तों के साथ। और फ्रेंड्स आगे भी और वीडियो आएंगे, तो फ्रेंड्स चैनल पे बने रहना और प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends.